स्वागत है आप सबका live law में। मेरा नाम है सैयद आमिर हुसैन और आज हम बात करेंगे आप नेता raghav chadha के राज्यसभा से निलंबन के बारे में, जिसको चुनौती देते हुए उन्होंने supreme court का रुख किया। Aam Aadmi Party के सांसद raghav chadha ने राज्यसभा से अपने निलंबन को चुनौती देते हुए supreme court का दरवाजा खटखटाया है। पंजाब से राज्यसभा सदस्य चड्ढा को सदन की कार्यवाही में बाधा डालने के आरोप में 11 अगस्त को उच्च सदन से निलंबित कर दिया गया था। ये निलंबन उनके खिलाफ Privileges Committee की कार्यवाही के दौरान जारी रहेगा। राज्यसभा सचिवालय के खिलाफ दायर एक रिट याचिका में आप नेता ने अनिश्चितकालीन निलंबन को अवैध और मनमाना बताते हुए चुनौती दी है। अपने मामले को पुष्ट करने के लिए उन्होंने आशीष शेलार बनाम स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, जो कि 2022 का एक मामला है, उसमें आए supreme court के फैसले का हवाला दिया, जहां supreme court ने 12 विधायकों को निलंबित करने के महाराष्ट्र विधानसभा के प्रस्ताव को खारिज कर दिया था या रद्द कर दिया था। आशीष शेलार मामले में supreme court ने एक सत्र से अधिक निलंबन को मनमाना और अवैध माना था। चड्ढा ने राज्यसभा सभापति या चेयरपर्सन के फैसले पर भी सवाल उठाए और अपनी याचिका में इसी तरह का तर्क अपनाया है। उन्होंने बताया कि निलंबन का आदेश मानसून सत्र के आखिरी दिन दिया गया था और ये अब तक जारी है, यहाँ तक कि मानसून सत्र और अगले विशेष सत्र की समाप्ति के बाद भी। राज्यसभा रूल्स या राज्यसभा नियम के नियम 256 का भी संदर्भ दिया गया है, जिसमें किसी भी सदस्य के सत्र के समय से अधिक अवधि के लिए निलंबन के खिलाफ एक स्पष्ट निषेध शामिल है। ये भी तर्क दिया गया है कि अनिश्चितकालीन निलंबन पंजाब के लोगों के अधिकारों का उल्लंघन है, जिनका वो राज्यसभा में प्रतिनिधित्व करते हैं। वो राज्यसभा अध्यक्ष के फैसले को विपक्ष के एक सांसद को चुनिंदा तरीके से निशाना बनाना बताते हैं। ये बात भी कही गई है कि मानसून सत्र से अनिश्चितकालीन निलंबन अवैध, स्पष्ट रूप से मनमाना, असंवैधानिक और पंजाब के लोगों के प्रभावी प्रतिनिधित्व अधिकारों का अपमान है। गौरतलब है कि चड्ढा ने उन्हें आवंटित बंगले से बेदखल करने के राज्यसभा सचिवालय के कदम को चुनौती देते हुए दिल्ली उच्च न्यायालय का दरवाजा भी खटखटाया है। अगर आपको ये news पसंद आई है तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। हमें बताइए अपने व्यूज़ नीचे कमेंट सेक्शन में। अगर आप legal journalism को सपोर्ट और प्रमोट करना चाहते हैं तो live law के मेंबर बनिए। केवल नवासी रुपये महीने में आप legal journalism को प्रमोट कर सकते हैं। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।